हाँ जी समझ जाए नमश्कार बच्चो यह अज हम साइंस के कुछ चैप्टर्स के बारे कुछ बाद करेंगे कई लोगों का कहना कि सर रेलवे के एक्जाम आ रहा है और इस तरह के एक्जाम आ रहे हैं जिसमें साइंस जाद आ रही है जैसे अभी CGL का 10-2 आने वाला है SSC का 10-2 आने वाला है इस तरह के चीज़ें आ रही है तो चलो ठीक है हम साइंस के भी कुछ चेप्टर पढ़ लेते हैं जैको बटा साइंस एक बड़ा लंबा चौड़ा चेप्टर है समय लगता है इसको पढ़ने में है न तो और समझ के पढ़ना पढ़ेगा क्योंकि जैसे साइंस मतलब मुझे पता नहीं कहना चाहिए कि नहीं कई लेक्टर्स पहले भी मैंने यूट्फूब पर देखता हूं लोगों कि किस तरह से वो लोग साइंस की लेक्टर डालते हैं तो लोग करते हैं कि question दे देते हैं फिर उसका answer बता देते हैं question देते हैं फिर उसका answer बता देते हैं यार उससे क्या होगा? मुझे आज सक समझ में नहीं आता उससे होने क्या वाला है उससे सिर्फ 2-3 question आप कर पाएंगे उससे ज़्यादा नहीं कर पाएंगे माली जी अगर 15 question किसी exam में science के आते हैं तो पर 2-3-4 question आपसे होंगे उसके बाद समझ में नहीं आएगा कुछ भी और वो भी काओ ना हो क्योंकि examiner बेवकूफ नहीं है कि पुराने question as it is उठा के आपके लिए डाल देगा और रख्टा मारना तो solution ही नहीं किसी चीज़ का ना बिटा तो आपको समझनी पड़ेंगी चीज़े बिना समझें आप science के question या किसी भी topic के question बिटा barring history, history को छोड़ दें तो आप किसी भी topic को बिना समझें नहीं कर सकते हैं तो हम again इस lecture में भी चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे science में बिटा तीन चीज़ पूछी जाती है physics, chemistry और biology biology सब लोगों की दुखती रखे होती हम जानते हैं कि biology क्योंकि काफी कम लोग का ऐसे होते हैं जो biology background के होते हैं और फिर competitive exam के तयारी करते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है ना चिद्दा मत करो biology हम पढ़ेंगे तो एक एक चीज़ समझ में आएगी आप लोगों के बट again कई सारे लेक्टर होंगे आज हम physics का एक lecture पढ़ते हैं ठीक है भाई लोग physics का बच्चों के लेक्टर पढ़ते हैं किसका किसमें क्या रिलेशन है एंड को inversely proportionate कर दिया लेकिन वो है क्या हमें कोछ समझ में आता नहीं था और नहीं समझ में आए तो रट्टा मार लो यह करते थे हम लो यह एक्जाम में लिखकर आना नंबर चाहिए इसी परकार से temperature, heat कुछ समझ में नहीं आता था रट्टा मार लेते थे इसी परकार से light, optics कौन सी lens में, कौन सी light के रहे ऐसी क्यों जा रही है, ऐसे क्यों नहीं जा रही है क्यों प्रित्मी में कहां बन रहा है कौन सा image कहां बन रहा है कौन सी real image है, कौन सी virtual image है कुछ समझ में नहीं आता था, पर हम करते कहा थे, हम दिमाग में रखते थे, भईया, इसको ऐसे बनाना, इसको ऐसे बनाना है, बस, ऐसी करना है, और कराते थे, बैटा, यहाँ पर उससे काम नहीं चलेगा, competitive competitive exam में, आपको चीज़ें जब तक समझ में नहीं आएंगे, तब तक आपका selection नहीं होने वाला है, ठीक है बटा आप लोग, तो हम physics का बड़ा ही interesting topic शुरू करेंगे, जो आज से पहले आपको समझ में नहीं आता था, आप समझ में आएगा, उस topic का नाम है, आज हमें एक topic शुरू करते हैं, that is तरंग, तरंग या वेव, ठीक है बटा, तरंग या वेव, नौ तरंग, किसे कहते हैं तरंग, वोट इस तरंग, आज एक यंग लड़क आपको पढ़ा रहा है, टी-शेट पहन कर गया, पहली बार मेरे खाल से टी-शेट पहन के पढ़ा रहा हूँ, कोई खास कारण नहीं है, कुछ श्वेट प्रेस नहीं थी, या तो ये पहन लिया, ठीक, चलिए, वेव क्या है, एक definition लिखते हैं, जो आपने लिखते चले आएं, एक definition लिखते हैं, फिर उसके आगे हम बढ़ाते हैं उस चीज़ को, एक definition लिखिए, जब उर्जा का इस्थानांतरन होता है, परंतु, दरवमान का इस्थानांतरन नहीं होता, जब उर्जा का इस्थानांतरन होता है, परंतु, मैंने कोई चीज यहां पर रख्य हुई थी और मैंने जोर से धका मारा जोर से इसमें लात मारी मैंने और यह चीज यहां से भाग करके यहां पहुँच गई तो आप कहींगे सर एनर्जी का ट्रांसफर तो हो गया जो काइनेटिक एनर्जी इसमें थी वो काइनेटिक एनर्जी या गतिज उर्जा इस्तिति उर्जा जो भी उर्जा की आप बात करें परिशर उर्जा जो भी बात करें वो सब एनर्जी यहां से यहां चली की तो क्या यह तरंग हुआ बटा आंसर इस नो यह तरंग नहीं हुआ क्योंकि तरंग की definition क्या लिखिया आपने कि जब energy का transfer तो हो जाता है लेकिन mass का transfer नहीं होता भाई हो तो यह energy नहीं है क्योंकि इसमें mass भी transfer हो गया है ना जी लेकिन मैं अगर दूसरा example आपको बताओं इसमें से जैसे मान लो मैं थोड़ा सा change कर देता हूँ मैं एक ऐसा system मनाता हूँ कि छोटी छोटी इस्प्रिंग होती है न आपने देखा होगा कहीं खिलोनों में इसको देखा होगा बच्चों के चोटी छोटी इस्प्रिंग और उसक्यूपर कुछ एक बड़ा साइवेक गोल साही लगा देता हूँ अब ध्यान दीजे मैं इसको ऐसे खींचूंगा इस प्रिंग को चोड़ दूगा टक से अब यह कैसे जाएगा ऐससे जाएगा इससे टक राएगा और यह अपनी इनर्जी इसको देगा यह इसको देगा इसको देगा इसको देगा और एनर्जी यहां की एनर्जी दिरी दि ये N तक पुहुँचेगी, पुहुचेगी कि नहीं, तो बड़ता, यहाँ पर एनरडी काde का circuit हो गया? आंसर इस Yes, एनरडी टांसवर हो गया, लेकिन क्या यहाँ पर वर्ण द्रवमान या मास का स्थानांत्रन हुआ है? आंसर इस No, तो द्रववान वहीं कि महीं है लेकिन इस थान अंत्रण तो इनर्जी का हो गया तो ये तरंग हो गई सर, ये वेव हो गई, जैसे मैं एक और एक्जम्पल लोगी भाई, जैसे मैं हम रसी का एक्जम्पल ले थे, रसी मैंने ऐसे बांद दिये है ना, और इसको रसी को मैंने ऐसे लिया और यासे ऐसे करके दिया तो आपको दूर से देखने वाला को लगेगा कुछ आगे जा रहा है, बड़ एक्जली कुछ आगे जा रहा है कुछ आगे नहीं जा रहा है, एनर्जी जो मैंने डाल कराया हूँ, आप भी डाल के आईएगा, ठीक है, देश के लिए, जाए जिस पार्टी को डाली है, ओके, तो ये वेव हो गई, ठीक है भाई लोग, अच्छा, अब वेव के थोड़े से करेक्टर्स की बात करने से पहले, हम वेव के प्रकार की बात, पहले हलकी बाते करते हैं, हलकी फुलकी बाते हैं, आसान बाते हैं, सिंबल बाते करने की कुशिश करते हैं, तो बिटा जो वेव होती है, कितने प्रकार की होती है, देखिए, मुझसे अगर कहा जाएं कि सर, ये फिरेक Πोड़ सकता हूं। एक पेस पर बाटने के जीज़ों को डाखे कर सकते हैं। कि खाएंगerme से और तरंग को बाटने के वह नहीं कर सकते हैं। मतलब वो चल रही है, जिस माध्यम में, वो माध्यम क्या है, ठीक है, तो एक तो होता है, माध्यम, या मीडियम क्या अधार, on the basis of the medium, दूसरा होता है, वो चलती कैसे है, तो संचरन, तरंग के संचरन के अधार पर, या transfer, वो यहां से वहां जाती कैसे है, तो मीडियम के अनुसरा अगर हम बात करें, तो मीडियम के अनुसरा अचली दू परकार के होती है, पहले मैं लिख दे रहा हूं, लेकर करके आप बना लेंगे इसको, ऐसी बना ये का जैसे बना रहा हूं है, एक होती है यांतरिक तरंग, और एक होती है आयांतरिक तरंग, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं, मेकेनिकल वेव, और इसको कहते हैं, नौन मेकेनिकल वेव, इन दोरों में क्या डिफरेंस है भाई लोग, देखिए, यांतरिक तरंग जो होती है, वो उसको चलने के लिए किसना किसी मीडियम की जरूरत हो इसमिमा लिके लिए आप, यहां अंतरी तरंग के नीचे यहां लिके लिए, जब तरंग को चलने के लिए किसी माध्यम के अवशक्ता होती है, when the wave requires a medium to travel, जैसे मैं आपको example दो, कि भाई रसी, रोप रोप में तरंग पैदा हो रही है तो रोप में जो तरंग पैदा हो रही है वो कैसी तरंग है, भाई रोप में जो एनर्जी जा रही है, वो रोप के ऊपर ही चल के जा रही है, ना कि रोप के दर दर जा रही है, तो रोप जरूरत है उसके लिए medium के अंदर वो हुक करके जा रही है तो rope की तरंग कैसी हो गई यांतरिक तरंग को गई पानी की तरंग पानी माली जहां भरा हुआ है मने उपर से पत्थर भेगा टप से पानी में गड़ा पानी की तरंग कैसे गई इसको याद रखिए का आप मतलब मैं जो बोल रहा हूँ वो सामने वाला सुन रहा है कैसे सुन रहा है यह जो हवा है ना बेटा इस हवा के अंदर से वो होती हुई वहां पहुंच रही अगर हवा नहीं होती आयांत्रिक तरंग कुछ वे वैसे होती है जिनको चलने के लिए मीडियम के वशकता है ये नहीं बिना मीडियम के चलेगी फर एक्जामपल जैसे मान लीजे मैं एक लोहे का टुकड़ा ऐसे करके लटकाता हूँ ठीक है और उसे पूरी तरह से एक लकड़ी के बकसे में पूरी तरह से बंद कर देता हूँ बिल्कुल टैक कर देता हूँ और बाहर में एक मेगनेट लगाता हूँ एक चुमबक लगाता हूँ तो क्या ये चुमबक इसको खीचेगी बिल्कुल खीचेगी सर हमने बच्पन में वो गेम भी खेला है कि भाई एक अपने पेपर लिया पेपर के उपर एक सिक्का रख दिया और नीचे मेगरिट लगा दी, चुम्बक लगा दी और चुम्बक को गुमा रहे हैं और सिक्का गुम रहे हैं जबकि जो मीडियम है वो तो बिरिखः हो गय है दोनों के बीचे में कोई मीडियम नहीं है, बिटा कोई माध्यम नहीं है तब भी वो तरंग आपस में चल रही है, तो इसमें लिख लीजे आप आयांतरक तरंग लिख लीजे जब तरंग को चलने के लिए किसी माध्यम के वश्यक्ता नहीं होती एग्जाम्पल आप इसको लिख लीजेगा विद्धुचुंबकी है तरंग एलेक्ट्रो बैगनेटिक वेव दूसरा एग्जाम्पल परकाश, लाइट बिटा परकाश अगर किसी माध्यम में चलता ना किसी मीडियम में चलता तो हम अंदिरे में बैठे होते क्योंकि सूरज से जो लाइट आ रही है हमारे पास बीच में बहुत बड़ा एरिया ऐसा है जो स्पेस है मतलब जो वैक्यूम है पूरा निर्वात है उसमें कोई gas नहीं है कुछ नहीं है कोई तो ये तो हो गया ऑप यह मीडियम का अधार पर लेकिन अगर मैं बात करूं कि भई जो तरंग चलती है वो कैसे चलती है तो उस आधार पे भी यह दो प्रिकार का होता है, कौन सा दो प्रिकार का होता है, बात करते हैं, एक होता है बेटा जसको हम बोलते हैं, अनुप्रस्थ तरंग, अनुप्रस्थ तरंग या ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स है, दूसरा होता है, अनुदेर्ग तरंग या longitudinal wave अनुद्यरक तरंग या longitudinal wave अनुपरस या transverse अनुद्यरक या longitudinal पहले एक एक line इसके लिखिए फिर मैं बताता हूँ अनुपरस के नीची इसके बारे में लिखिए लिखिए जब कमपन की दिशा तरंग के चलने की दिशा के लंबवत होती हिंदी में लिखिए पहले जब कमपन की दिशा कमपन वाइबरेशन क्या होता है अभी 5 मट दिजी मुझे भी समझाता हूँ आपको जब कमपन की दिशा तरंग के चलने की दिशा के लंबवत होती है तो उसे अनुपरस तरंग कहते है then when the when the wave travels perpendicular to the direction of vibration when the wave travel perpendicular to the direction of vibration अब perpendicular या लंबवत का मतलब क्या होता है बिटा लंब मतलब कितने डिगरी का कौन होता है 90 डिगरी का 90 डिगरी का कौन होता है ना आप जानते है इस बात को तो 90 डिगरी मतलब यार यह हुआ कमपन क्या है अभी के लिए आप यह समझो, वो force है जिससे वो wave पैदा हो रही है, ठीक है, वो बल है, वो force जिससे वो wave पैदा हुई है, अभी यह मैं थोड़ी दिर में समझाता हूँ, जैसे मान लीजिए, रस्सी, रस्सी मैंने बांधी, हाथ मेरे कैसे गया, मैंने एसे किया हाथ को, यह ऐसे करके मैंने एक जठका दिया, तो vibration मैंने ऐसे किया, और रस्सी कैसे गई, ऐसे की, रस्सी की इस परकार से गई, तो vibration ऐसे, रस्सी के वे, बैसे तो, कितना degree का एंगल बन गया बेटा है, 20 degree का एंगल बन गया, तो कैसी वेव हो गई? अनुप्रस्त हो गई एक्जाम्पल रसी की तरंग और एक्जाम्पल आप बताईए जैसे पानी का पानी ऊपर से पथा डाला टप से पथर कैसे आया? ऐसे वेव कैसे गई? ऐसे तो 90 डिगरी का एंगेल हुआ के नहीं हुआ? बिल्कुल हो क्या सर? पानी की तरंग समझ रहे है? अनुध्यर क्या होती है? इसमें यवारे में भी लिख लीजे कि जब तरंग के चलने की दिशा कंपन की दिशा के समाना अंतर होती है जब तरंग के चलने की दिशा कंपन की दिशा के समाना अंतर होती है when the direction of the wave is parallel to the direction of vibration जैसे इसमें क्या बोल रहा हूँ इसमें 90 degree का angle था इसमें क्या हो रहा है इसमें जिस direction में vibration हो रहा है उसी direction में तरंग चल रही जैसे मैं spring की बात करता हूँ मैंने एक spring मांद ली ठीक है spring को ऐसे खींचा और छोड़ दिया vibration ऐसे किया और ये ऐसे ऐसे करेगी समझ रहे हैं तो vibration भी ऐसी हो रहा है और spring भी ऐसे ऐसे जारी है यानि कि उसी दिशा में vibration उसी दिशा में कोई लंबनी बन रहा है parallel समानंतर हो रहा है बच्चों की spring देखी होगे आपने बच्चों से ऐसे खिलते हैं तो spring को मैंने ऐसे दबाया तो इसकी तरंग ऐसे गई ऐसे दबाया तरंग ऐसे गई ऐसे अईसे हो रहा है कि नहीं तो ऐसे ही मैं force लगा रहा हूं ऐसे ही मैं vibration कर रहा हूं और ऐसे ही wave आगे बढ़ रही है तो इसमें कौन कोंसी example आ सकते हैं पहले spring ही लिख लेते हैं, spring, इसमें sound, याद अखिएगा, sound बेटा अनुद्यार्ग तरंग है, generally, in air, it is अनुद्यार्ग तरंग, sound या, धोनी, यह चोटा साथ जो आपको दिख रहा है figure, यह बड़ा important figure है, बहुत से questions चोटा से figure में बनते हैं, आप पराने एक्जाम उठा के देखिएगा, इस lecture के बाद आप पराने एक्जाम उठा के देखेंगे, आपको बहुत सरे questions मिलेंगे, हाले के चोटा से lecture होगा आज का, तो यह जो है, चार प्रिकार से हम लोग तरंगों को बाटते हैं, इसमें माटने के दो अलग-अलग medium है, अब देखिए, यहाँ पर प अब बरिजन नहीं करना अपस में, ठीक है भी, समझ रहे हैं, एक चीज और, जैसे, चार, मैंने जैसे आपको अभी spring का एक example लिया था, मैंने आपको बताया कि, मैंने एक छोटी से चीज़ को, ऐसे spring में, कई सारी spring में ऐसे इसको मैंने, बांध करके, इसे रख दिया, ठीक है, अब मैंने आपको बताया कि, इसको मैंने ऐसे करके खींचा, और छोड़ दिया, तो ये energy इस पर गई, फिर ये इस पर फिर इस पर फिर इस पर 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 ऐसे गई, एक ध्यान दीजिए गा अगर माली जैं यहाँ पर एक लाइन कि पहले ये, जो system था, यहाँ पर ये चीज ऐसे थी, सीधी, फिर मैं energy थी तो ये आगे गई, ये आगे गई, तो ऐसे इसके energy ऐसे आगे गई, ये आगे गया, लेकिन आगे जाके आगे थोड़ी चला जाएगा, फिर ये पीछे लोट कर आएगा कि नहीं, जो कि हमें मालु पर यहाँ आएगा, फिर और पीछे जाएगा, है ना, तो जब और पीछे जाएगा, तो फिर और पीछे जाएगा, और पीछे कितना जाएगा, इतनी यहाँ तक जाके फिर बापस वहीं आएगा, जहाँ था, ऐसी तो करेगा, फिर ऐसे जाएगा, फिर ऐसे जाएगा, फि यह वाला चित्र अब आपको थोड़ा सा मामला याद आएगा यहाँ सर यह तो हमने वेव में देखा गई न गई है यह फिगर देखा आप लोगों ने फिगर देखा आप लोगों ने तो यह यही है कि यह पहले इधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया दूसरा example भी ले सकते हैं आप इसमें, जैसे माल लेजिए पानी है यह sound की बात करें, तो यह देखिए हवा है, अब हवा नमाने के इसको पानी माल लेजिए, यह पानी है तो पानी को मैं ऐसे धक्का दे रहा हूँ, यह मेरे पास, यह पानी है, पानी को धक्का दूँगा मैं ऐसे करके, पानी के मॉलिक्यूल है यहाँ पे, पानी के अडू है, अम धक्का दूँगा तो पानी में लेहर पैदा होगी, ऐसे करके, यही लेहर आगे जाएगी, तो ले यह आसे जा रहा है, इसको हिला रहा है, फिर इसको हिला रहा है, फिर ऐसे करके वेव आगे जा रही है, तो मैं चुब बोल रहा हूं बिटा, वो जो बोल रहा हूं, यह हवा के अटम को ऐसे धक्का मार रहा है, वो धक्का वो बगल वाले अटम को मार रहा है, फिर बगल वाल जाएगे फिर नीचे जाएगे ठीक है अगर आपको याद हो तो इसको क्या कहते हैं हम लोग इसको कहते हैं हम लोग Crest C-R-E-S-T Crest या Shrung Hindi में कहते हैं इसको Shrung नीचे वाले जो ये point है अचा उपर वालों को ते कहते है Crest नीचे वालों को Hindi में कहते है शायद Girt इसको कहते है Girt और English में कहते है T-R-O-U-G-H टर्फ ठीक है? ओके ये दो point होते हैं अब ती 4 में आपको छोटे छोटे चीज़ें बताने वाला हूँ जो पूरी वेव में आपके काम आने वाली है तब तक तरंग चलेगा sound wave, ये wave, वो wave तब तक काम आएगा एक शाद आपने सुना होगा तरंग देर्ग तरंग देर्ग wavelength क्या होता है बिटा wavelength वेवलेंद क्या होता है अचा इसको किसे को का confusion हो रहा ना बिटा है समझने में तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप जैसे pendulum होता है पेंडूलम pendulum यहाद है एक आगे के नीचे गोल बांद देते हैं उसको ऐसे हिलाते हैं तो पेंडूलम ऐसे गया पर यहाद फिर ऐसे गया तो wavelength क्या होता है wavelength आप ऐसे लिखिए कि यहाँ से यहाँ तक चलने में यानि एक पूरा चक्कर लगाने में जितनी दूरी टै करने पड़ेगी उसको बोलते हैं wavelength मतलब यह pendulum या वह energy से भी देख सकते हैं ऐसे गया ऐसे गया ऐसे गया जितनी दूर चला वही है wavelength ठीक है समझ रहें तो यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि तरंग की तरंगर होती है यहाँ से लेकर और यहाँ तक यह दूनों पॉइंट आप कह सकते हैं तो आप लिख लिजे the distance covered to complete one vibration लिख लिजे the distance covered to complete one vibration एक कमपन में तै की गई दूरी क्या कहलाती है तरंगर कहलाती है यहाँ से लेकर यहाँ तक की अब इसको यह भी याद रखना है आपको अगर दो crest की बीच की दूरी हम पता करें या दो turf या गर्थ की बीच की दूरी पता करें तो यह दोनों भी इसी के परावर है तो दो गर्थों की बीच की दूरी ये भी तरंगर्थ है Crust या shrunk की बीच की दूरी and contrastOULD और यहाँ से लिकर यहाँ तक की दूरी भी wavelength होती है समझ में आ रहा आपको याद रखे कि बड़ी important बाते बता रहा हूँ आपको मैं एक तो यह बात हो गई आच्छा इस figure को बना लीजिए आप pause करके फटापट आप मैं दूसरे figure आपको समझात हूँ तो एक अगला सब्ध है एक अगला शब्ध है बेटा जिसको हम बोलता है आयाम इंप्लीटूड अगला हेडिंग लिए एंप्लीटूड आयाम क्या होता है आयाम, amplitude, आयाम क्या होता, भैच्छों, देखे, यह जो दूरी है, यहाँ से लेकर कि, यह आयाम है, इसको हम ए से denote करते हैं, तरंग दिर्ख को आपको शायद होगा हम लेम्डा से पतिर्शित करते हैं, this is called लेम्डा, और तरंग दिर्ख को हम लोग A से बदर्शित करते हैं मतलब आप समझिए कि pendulum है ऐसे चल रहा है अब नगा सर इसका आयाम बढ़ाईए इसका amplitude बढ़ाईए मैं करको अच्छा तो amplitude बढ़ा गया ठीक है सर अब अब सर amplitude कम कर दिए मैं कर अच्छा सर amplitude कम हो गया समझ रहे हैं तो इसका मतलब माध इस्थिति अब इसको definition नगर दे तो जो midpoint है उससे maximum displacement कितना हुआ ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा कितना गया वो उसका आयाम है आयाम बढ़ाना है तो ऐसे हो जाएगा लिख लीजे माध इस्थिति से अधिक्तम विस्थापन तो जैसे मुझे आप काऊगा सार इसमें आप इसमें पॉइंट लिखिया आवरति आवरति या तरंग देर्ग आवरति या frequency frequency क्या होता बेटा definition लिखे definition यह है कि एक सेकंड में किये गए कंपनो की संख्या इसको n से डिनोट करते हैं एक सेकंड में किये गए कंपनो की संख्या तिए number of vibration पर second समाने भाषा हम समझें तो मैं ऐसे कर रहूам vibration यानि number of vibration ज़ादा होने चाहिए per unit time में per second में number of vibration जितने ज़्यादा है अबरती उतनी ही ज़्यादा है इसका मात्रक होता है कई बार एक्जाम में पूछा गया है हड्स इसको लिख लिजेगा इसका मात्रक हड्स होता है the unit of अबरती is हड्स sound में पढ़ेंगे तो इस सब चीजों को दुबारा से लेकर हम आएंगे next point एक और point होता है बिट्टा जिसको बोलते हैं आवर्त काल आवर्त काल time period आवर्त काल या time period इसको t से denote करते हैं हम लोग time period क्या होता है बच्चों time period होता है एक लिखिए एक कंपन को पूरा करने में लिया गया समय time period में लिखिए एक कंपन को पूरा करने में लिया गया समय the time taken to complete one vibration the time taken to complete one vibration और आपको ये भी याद रखना है कि ये जो आवर्त काल के विद्ट करमानुपाती होती है inversely proportionate होती है मैं समझाता हूं कैसे होती है आपको ये भी याद रखना है कि आवर्ती या frequency is inversely proportionate to one upon t मतलब आवर्ती आवर्त काल के विद्ट करमानुपाती होती है इंगलिश वाले लिख लीजेगा इसको आवर्ती मतलब frequency आवर्त काल मतलब time period अचा ये विद्ट करमानुपाती समझ में आता है न आपको इसका मतलब ये होता है अगर ये ज़्यादा हो जाएगा तो ये कम हो जाएगा और ये ज़्यादा हो जाएगा तो ये कम हो जाएगा दोनों एक साथ नहीं बढ़ेंगे देखो आप इसको ऐसे समझ सकते है frequency मैंने आपको बोला कि भाई पांच सेकिंड में भीस बार कमपन किया ठीक है इस्तिती नंबर एक ये एक इस्तिती है सिच्वोशन नंबर दो मैंने बोला पांच सेकिंड में पक्छिस बार कमपन किया अब दर देखते हैं क्या-कया कितना-कितना हुआ यहाँ पर भीटा हम बात करें एक second में कितने company करते हैं, यहां पर t कितना हो जाएगा, time period कितना हुआ है, time period किया है, कि एक company में कितना समय लिया, तो time, मतलब 5 second में होते हैं 20 company, तो एक company कितनी देर में होगा, 20 वटे, sorry, 5 वटे 20, तो 5 वटे 20, तो आशर कितना आ जाएगा, 1 वट्टे 4 मतलब 0.25 तो इस वाली चीज़ को हम मैं देखा तो N आ गया 4 और T आ गया 0.25 अब ज़र इस वाली चीज़ को भी देख लेता है कि 5 सेकिंड में 25 वार vibration हो रहा है यहाँ पर N कितना आएगा बिटा 25 वट्टे 5 यानि कि 5 आ जाएगा यानि यहाँ पर Vibration बढ़ गया आवरती बढ़ गया यहाँ आवरती 4 थी यहाँ आवरती 5 हो गई T पर देखते हैं क्या प्रभाब बढ़ा T कैसा निकाल लेगे 5 वट्टे 25 यानि 1 वट्टे 5 यानि 0.20 ऐसी तो आएगा तो मैं देखा यार कि जब आवरती तो बढ़ गया अवरती लेगे तो जब भी आवरती बढ़ेगी तो आवरती कम होगा और आवरती काल बढ़ेगा तो आवरती कम होगी ठीक है ? तो दोनो inversely proportionate हैं इसको याद रखियेगा तो इसको दोनों को चीज़ों को आप याद रखिएगा अगर doubt होना तो हो सकता आपको लगे कि मैं जल्ली वीडियो बना रहूँ उसका reason है वेटा अभी एक लंबा सा वीडियो बनाया था मैंने खराब हो गया वो तो energy थोड़ी exhausted हो जाती है उससे चलो कोई नहीं बट I hope समझ में आ रहा होगा आप लोगो दूसरी बात अच्छा ये चीज़ और समझ लीजे अगर मैं आपसे कहूँ कि सर ये जो तरंग देर्ग है और आवरती है इसमें कोई relation है क्या बेलको relation है सर तरंग देर्ग या wavelength क्या है यहाँ से यहाँ तक की दूरी यही तो है यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी wavelength है और आवरती क्या है एक second में किये गए कंपनों की संक्या है एक second में कितनी बार vibration हुए तो माल लेते हैं यहाँ पर एक सेकंड पूरा हो रहा है या दो सेकंड पूरा है, कोई भी टाइम आप ले लिजे आप मुझसे कहेंगे सार इसका जड़ा आप एक काम कीजिए सार इसका आवरती बढ़ा दीजिए इसका फ्रिक्वेंसी बढ़ा दीजिए तो मैं फिगर कैसे बनाओंगा बिटा? मैं फिगर ऐसे बनाओंगा ना यह फिर मैं फिगर क्योंकि यहाँ तक complete एक हुआ था तो मुझे इस समय में ज़्यादा वार का vibration करना है तो मुझे मैं vibration कैसे करूँगा? मैं vibration ऐसे करूँगा ऐसे, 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 तो एक, दो, तीन, तो यहाँ पर जितनी देर में एक vibration हो रहा था है, वहाँ उतनी देर में तीन vibration हो गए, तो अबरती बढ़ गई, बढ़ गई कि नहीं, frequency बढ़ गई, frequency तो बढ़ गई यार, लेकिन wavelength पर क्या प्रवाब पढ़ा, यहाँ wavelength यहाँ से लेकर यहाँ तक थी, और यहाँ wavelength यहाँ से लेकर सिर्फ यहाँ तक रहागी, तो wavelength कम हो गई, तो same relation हम तरंग देर्ग और अबरती बढ़ बना सकते हैं, कि तरंग देर्ग भी वितकुर्मान उपाती होती है, आबरती के, यानि wavelength is also inversely proportionate to frequency, wavelength is inversely proportionate to frequency, यानि जब मैं बोलूँगा कि तरंग देर्ग जादा है, तो आप समझ जाएगा आबरती कम है, जब मैं बोलूँगा आबरती जादा है, तो आप समझ जाएगा कि तरंग देर्ग कम है, दो और यहाँ दूसरे के कैसे हैं, inversely proportionate, यहाँ तक बटा चीज़ना समझ बहुत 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 जरूरी है आपके लिए, अगर आप physics में अच्छे question solve करना चाहते हैं तो, और इनी शब्तों को लेकर कि आप हम सारी wave के आने वाले एक दू लेक्शन उपर बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ छोटा से lecture बनाया है, इसको भी खतम करता हूँ, फिर मैं अगरे lecture में बाकी बात करते हैं, नमश्कार